एक चौकी बिछा लीजिए। चौकी आप पटड़ी के चाहे तो मेज़ पर कर सकते हैं, लक्कड़ की चौकी बिछा सकते हैं, कैसी भी एक चौकी बिछा लीजिए। यहाँ पर मैंने डेकोरेटेड चौकी ली है। आप यदि प्लेन चौकी ले रहे हैं तो उसके ऊपर लाल रंग का वस्त्र बिछा लीजिए। उसके बाद करवा चौथ माता का मैंने ये पोस्टर लिया है। आप पोस्टर, फोटो कुछ भी ले सकते हैं और चौकी पर अपनी करवा चौथ माता की फ़ोटो को स्थापित करेंगे। फ़ोटो रखने के बाद फ्रेंड्स हमने अपना दीपक जलाना है। कुछ चावल के दाने रखकर एक दीपक हमने अपनी पूजा में प्रज्वलित कर लेना है। तो सबसे पहले हम अपना दीपक पूजा में जला लेते हैं। हमने एक चुन्नी ले लेनी है और अपनी करवा चौथ माता को चुन्नी ओढ़ा देनी है। चुन्नी चढ़ाने के बाद फ्रेंड्स हमने करवा चौथ माता को तिलक कर देना है। तिलक आपको सबको करना है, जितने भी फ़ोटो में नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले हमने गणेश जी महाराज को तिलक करना है, उसके बाद अपनी करवा चौथ माता को तिलक करना है, चांद को, सूरज को, कथा सुनने वाली स्त्रियों को, कुम्हार को, करवा बनाने वाले, इन सभी देवी देवताओं को जो भी आपको चित्र में नज़र आ रहे हैं सबको हम तिलक कर देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना करवा ले लेना है और करवे के कंठ पर मैंने मोली बांध ली है, सात्विक बना लिया है। अब करवे के अंदर पूरा इसको जल से हम भर लेंगे। चाहे तो आप यहाँ पर रुई भी लगा सकते हैं तिल्ले में लगाकर, लेकिन मैंने अभी इतना ही भरा है ताकि ऊपर तक पानी ना जाए। और उसके बाद जो इसके ऊपर का हमारा ढक्कन मिलता है वो भर लीजिए। ढक्कन के ऊपर भी आप कुछ चीनी के दाने, पताशे, मिश्री कुछ भी रख सकते हैं। इस करवे के ऊपर भी हमने मीठा रख लिया है। आप मीठे में चीनी भी रख सकते हैं, पताशे रख सकते हैं, कोई मिठाई रख सकते हैं। दूसरी तरफ हमने एक मीठा करवा ले लेना है। इस तरह के मीठे करवे बाज़ार में मिलते हैं। इसको भी हमने माँ के बराबर में रख देना है। हमारे यहाँ दो करवे रखे जाते हैं और उसके ऊपर भी हमने पताशे रख देने हैं। हम दोनों के ऊपर पताशे ही रखते हैं, तो पताशे रख दिए हैं, तिलक लगा दिया है। उसके बाद हम मोली माँ को भी भेंट स्वरूप अर्पित करेंगे और अपने आप को भी तिलक लगाकर मोली बांध लेंगे। अपने दीपक को भी हमने तिलक लगा देना है, मोली बांध लेनी है। अपने इस वाले करवे पर भी हमने तिलक लगा देना है, चाहे आप सात्विक भी बना दीजिए। इसके कंठ पर मोली मैंने पहले ही बांध ली है। उसके बाद अपने आप को भी आपको तिलक लगा लेना है और अपने हाथ पर मोली बांध लेनी है। और उसके बाद मित्रों एक जल का लोटा आपको और लेना है सूर्य भगवान को चढ़ाने के लिए। जब हम कथा सुनेंगे तो सूर्य भगवान को भी आपको अवश्य ही जल चढ़ाना है। उसके बाद जो भी आपको फूल मिलते हैं तो चढ़ा दीजिए माँ के चरणों में, अगर नहीं मिलते हैं तो रहने दीजिए। तो यहाँ पर मैं कुछ फूल माँ के चरणों में अर्पित कर देती हूँ। अपने दीपक को भी हम फूल चढ़ा देते हैं, अपने कलश को भी हम, करवे को भी फूल चढ़ा देते हैं। अपने कलश के अंदर भी हम कुछ फूल डाल देंगे। और जब चंद्रमा की पूजा करेंगे तब तो हमें सफ़ेद फूलों की अवश्य ही ज़रूरत पड़ेगी, तो कुछ फूल हम इसमें सूरज को जल देने के लिए हम पीले फूलों का प्रयोग करेंगे। तो ये फूल हमने डाल दिए हैं।
उसके बाद कुछ सुहाग का सामान हमने माँ को अर्पित करना है। तो ये देखिए हमने सात सुहाग का सामान ले लिया है। बिंदी, मेहंदी, चूड़ी, जूड़ा पिन ली है, क्लचर लिया है, ये सिंदूर लिया है। तो ये माँ को हम अर्पित कर देंगे। श्रृंगार का सामान आपको माँ को अवश्य ही अर्पित करना है। करवा चौथ की पूजा तभी सफल होती है जब हम श्रृंगार का सामान अर्पित करते हैं। उसके बाद यदि आपने हलवा पूरी बनाई है तो हलवा पूरी का भोग लगा दीजिए। और इस तरह से हलवा पूरी का भोग लगाने के बाद यहीं पर बैठकर आपको कथा सुननी है। और जो अपने आपने छलनी वगैरह लेनी है वो भी यहीं पर रख दीजिए। जल का गिलास रख दीजिए जो रात को आपको पीना है। और कथा की पुस्तक, यदि आप कथा की पुस्तक में से कथा पढ़ना चाहते हैं तो कथा की पुस्तक में से पढ़ लीजिए, नहीं तो आप इंटरनेट पर भी जाकर कथा सुन सकते हैं, चाहे तो हमारे चैनल पर जाकर भी आप कथा सुन सकते हैं करवा चौथ की। और उसके बाद कुछ फूल आपको हाथ में ले लेने हैं। अगर आप कथा सुन लीजिए या पढ़ लीजिए, जैसा भी आप करना चाहते हैं वैसा कर लीजिए। उसके बाद जो ये आपने हाथ में चावल, गेहूं या फूल लिए हुए हैं, वो अपनी जो भी ड्रेस पहनी हुई है, साड़ी पहनी हुई है, पीलिया पहना हुआ है, उसके पल्ले में आपको बांध लेने हैं। तो हम यहाँ पर अपने पीले के पल्ले में इसको बांध लेते हैं। अगर आपकी शादी का पहला वर्ष है तो आप अपनी शादी वाला लहंगा, चुन्नी ये सब अवश्य ही पहने, सोलह श्रृंगार करें। और ये आपको दाने जब चंद्रमा को हम शाम के समय अर्घ देंगे उस समय हाथ में लेकर ही अर्घ देना होता है। इस तरह से मित्रों आप करवा चौथ की सिंपल साधारण सी पूजा कर सकते हैं। कोई भी सीज़न के फल चढ़ा दीजिए, बाद में ये फल आप या तो बायने की थाली पर रख दीजिए या फिर आप किसी बच्चे को भी दे सकते हैं। बायने की थाली के लिए देखिए फ्रेंड्स हमने एक साड़ी ले ली है, इसी में मैंने मेकअप का सामान पैक कर दिया है, दक्षिणा पैक कर दी है। इस तरह से ये साड़ी का सामान भी हम बायने का यहीं पर रख लेंगे और हमारी पूजा संपन्न हो जाएगी। उसके बाद आपको ये जल का लोटा सूर्य भगवान को अर्घ दे आना है और ये करवे से हम चंद्रमा को अर्घ देंगे। तो इस तरह से मित्रों सिंपल तरीके से आप करवा चौथ की पूजा कर सकते हैं। आपको करवा चौथ की यह सरल पूजा विधि कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो आप हमारे चैनल को इसी तरह की और जानकारी के लिए जरूर सब्सक्राइब करें। Happy Karva Chauth all my dear friends. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।